नमस्कार, स्टडी मटेरियल्स में आपका स्वागत है। तो एक न्यू झारखंड गजट जारी हुआ है। यह जो गजट है इसमें क्या कुछ स्पेशल होने वाला है हम लोग यहाँ पर डिटेल से जानेंगे। इससे पहले अगर आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, इससे आप तक नए नए वैकेंसी के अपडेट्स जो है बिल्कुल फ्री में मिलते रहेंगे। तो यह जो गजट है वह आपका तेरह अप्रैल 2022 को जारी हुआ है। यह जो आपका गजट है, अधिसूचना है, यह आपका गृह विभाग से है और यह जो बनके तैयार हो गया था, यह जो अधिसूचना वह सात अप्रैल 2015 को ही बनके तैयार हो गया था, लेकिन यह जारी हुआ है तेरह अप्रैल 2022 को, अर्थात तेरह अप्रैल 2022 से यह आपका लागू हो गया है झारखंड में। इसका जो नाम है वह आप देख सकते हैं, यहाँ पे मेंशन है। यहाँ पे आपका यह जो है नियमावली झारखंड चौकीदार संवर्ग नियमावली 2015 आपका कहलाएंगे। और कुछ परिभाषाएं यहाँ पे दिए गए हैं, आप देख सकते हैं क्या कुछ है यहाँ पे, यहाँ पे मेंशन है पूरा। यहाँ कुछ शब्द दिए गए हैं उसके बारे में यहाँ बताए गए हैं, जैसे कि आपका यहाँ पे देखिए बीट, बीट का अभिप्राय क्या है, तो चौकीदार का कार्य क्षेत्र जिसमें 100 से 150 आवासीय घरों का समूह होगा। उसी तरह यूनियन का क्या अभिप्राय है, तो यहाँ पे देखिए 18 बीटों का समूह जो होगा यूनियन कहलाएगा। तो इस तरह का कुछ शब्द दिए गए हैं यहाँ पे, हम लोग को समझने में आसानी होगा इसलिए यहाँ पे दिए गए हैं। यहाँ पर नियुक्ति जो होगा आपका, नियुक्ति जो होगा यहाँ पे देखिए दिया गया उपायुक्त की अध्यक्षता में निम्नलिखित रूप से संगठित जो समिति का द्वारा आपका चौकीदारों की नियुक्ति एवं प्रोन्नति हेतु अनुशंसा की जाएगी। इसमें आपका सदस्य कौन-कौन होगा आप देख सकते हैं, अध्यक्ष कौन होगा आप देख सकते हैं, यहाँ पे मेंशन है। सबसे बड़ी बात कि इसका जो आपका जो योग्यता होना चाहिए क्या होना चाहिए, तो यहाँ मेंशन है, आप देख सकते हैं। चौकीदार के पद पर नियुक्ति हेतु आपका न्यूनतम योग्यता जो होगा वह आपका झारखंड राज्य से दसवां पास होना चाहिए, दसम कक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। उसके साथ साथ अभ्यर्थी का चरित्र अच्छा होना चाहिए, अपराधी इतिहास नहीं हो आपका, और चरित्र की जांच उनके नियुक्ति के पूर्व नियुक्ति प्राधिकार द्वारा करवाई जाएगी। उम्र सीमा का बात किया जाए तो आपका उम्र सीमा जो न्यूनतम होगा वह 18 वर्ष होगा और अधिकतम उम्र सीमा के संबंधित कार्मिक या प्रशासनिक सुधार एवं राजभाषा विभाग द्वारा समय समय पर क्या है निर्धारित उम्र सीमा संबंधित प्रावधान लागू होंगे। इसके साथ साथ अभ्यर्थी को संबंधित बीट क्षेत्र का अस्थायी निवासी होना चाहिए, अर्थात जिस जिस क्षेत्र में आप चौकीदार बनिएगा वही क्षेत्र का आप होना चाहिए। अभ्यर्थी को साइकिल चलाने का ज्ञान होना चाहिए। इसके साथ साथ अभ्यर्थी को क्या है, साइकिल चलाना भी आना चाहिए। चौकीदार के पद पर नियुक्ति जिला स्तर पर होगी और इस आपका जो नियुक्ति होगा वह जिला स्तर पर होगी एवं पदस्थापित अथवा संभव उनकी आवासीय बीट क्षेत्र के अंतर्गत ही होगा। और आपका जो इधर उधर पदस्थापित के पद जो स्थापित किया जाएगा आपका, वह आपका बीट क्षेत्र जो होगा उसी में किया जाएगा। सामान्यतः उसका स्थानांतरित नहीं किया जाता है, उसका स्थानांतरित नहीं किया जाता है। जिस क्षेत्र के लिए आपका नियुक्ति हुआ है, जिस क्षेत्र में आप आते हैं उसी क्षेत्र में आपका नियुक्ति होगा और वहीं पे आपको रहना है। रिक्तियों का नी-, नीतिकरण जो है कैलेंडर वर्ष एक जनवरी से इकतीस जनवरी तक होगा, आपको देख सकते हैं। नियुक्ति का प्रक्रिया जो होगा आपका वह यहाँ पे मेंशन है आपका क्या होगा प्रक्रिया। तो चौकीदार के रिक्त पद पर नियुक्ति हेतु तो आवेदन पत्र आयुक्त के कार्यालय में आमंत्रित किए जाएंगे। अगर नियुक्ति होती है, निकलती है तो आपका, आपका कहाँ <clears throat> होगा, तो नियुक्ति प्रक्रिया आवेदन जो होगा वह आमंत्रित कहाँ किए जाएंगे, तो आपका उपायुक्त डीसी ऑफिस वहाँ किए जाएंगे और उसका व्यापक प्रचार संबंधित थाना पंचायत अंचल में किया जाएगा। और उसका प्रचार कहाँ किया जाएगा आपका, तो थाना पंचायत अंचल में किया जाएगा। साथ ही व्यापक प्रचार में कम से कम दो स्थानीय समाचार पत्रों में क्या है शामिल किया भी जाएगा, दो स्थानीय समाचार पत्र में भी दिया जाएगा। लिखित परीक्षा सर्वप्रथम अभ्यर्थियों को लिखित परीक्षा पचास अंक का होगा आपका, पचास अंक के लिखित परीक्षा होंगे। लिखित परीक्षा में जिला से संबंधित सामान्य ज्ञान होगा और स्थानीय भाषा से संबंधित होगा। लिखित परीक्षा में आपको तीस प्रतिशत अंक क्या है लाना अनिवार्य है। सफल अभ्यर्थी की सूची वन अनुपात तीन की संख्या के तौर पर तैयार की जाएगी। शारीरिक माप अभ्यर्थी का न्यूनतम शारीरिक माप जो होगा, न्यूनतम शारीरिक माप वाले अभ्यर्थी जो यहाँ पे दिए गए हैं सामान्य वर्ग के लिए आपका देख सकते हैं आपका एक साठ होगा, एक साठ सेमी। वहीं पिछड़ा वर्ग और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए भी एक सौ आठ सेमी होगा। अनुसूचित जाति जनजाति के लिए एक सौ पचपन सेंटीमीटर है। वहीं आपका महिला के लिए वन फोर्टी एट सेंटीमीटर होगा। शारीरिक जांच लिखित परीक्षा में उत्तीर्ण एवं अंकित न्यूनतम शारीरिक माप धार धारी आपका जो अभ्यर्थी शारीरिक जांच में भाग लेंगे। सभी अभ्यर्थी का एक मील का दौड़ में भाग लेना है। उसके साथ साथ एक किलोमीटर का दौड़ में भी आपको भाग लेना होगा।
एक मील का दौड़ होगा पहला, फिर आपका जो पुरुष के लिए पाँच मिनट या पहले है उसके लिए आपको बीस अंक दिए जाएंगे। पुरुष के लिए जो पाँच मिनट या उससे पहले जो पास दौड़ जाते हैं, दौड़ लेते हैं, उसको क्या है बीस अंक मिलेंगे। वही पाँच अंक के बाद क्या है आपका, पाँच अंक के बाद सॉरी पाँच मिनट के बाद छः मिनट तक के लिए आपका दस अंक मिलेंगे। वही महिलाओं के लिए आठ मिनट या पहले के लिए बीस अंक मिलेंगे आपको, और आठ मिनट के बाद या आठ मिनट तक सॉरी आठ मिनट के बाद और दस मिनट तक आपका जो है दस अंक मिलेंगे। तो यह रूल रेगुलेशन होगा आपका दौड़ का, आप देख सकते हैं। लिखित परीक्षा एवं शारीरिक जांच का आयोजन उपायुक्त की अध्यक्षता में आपका गठित समिति द्वारा किया जाएगा। फिर आपका मेधा सूची तैयार होगा, फिर आपका चिकित्सा परीक्षा भी होगा, आप देख सकते हैं। और इस तरह परिवीक्षा होगा, प्रशिक्षण होगा आपका, और आपका वेतनमान भी इसमें क्या होने वाला है यहाँ पे मेंशन किया गया है। आप देख सकते हैं बावन सौ से आपका, आपका बीस हज़ार दो सौ हो सकता है आपका वेतनमान। ग्रेड जो वेतन होगा आपका यहाँ अठारह सौ होगा, यहाँ पे दिया हुआ है। दफादार का वेतनमान जो है उसको भी दिया गया है, क्या होगा। तो यह सब यहाँ डिटेल से सारे चीज़ यहाँ पे आपको मिल जाएगा, यह अधिसूचना में आप देख सकते हैं। इससे पता चल रहा है कि बहुत जल्द ही अब हमारे <clears throat> यहाँ झारखंड में क्या है आपका चौकीदार का नियुक्ति भी होने वाले हैं। Thank you. यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।